ये भी अपने आप में एक प्रश्न होता है। हर स्टूडेंट कहता है कि आखिर ज्ञान क्या होता है? भाई अपन कहते हैं भाई जो है वो सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति हो गई, दो एक दिन बाद में पढ़ेंगे महावीर स्वामी कि महावीर स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति हो गई। क्या होता है आखिर ज्ञान? तो एक्चुअली ज्ञान को समझने का सिंपल तरीका यही है कि कोई भी जो व्यक्ति होता है उसके दिमाग में किसी भी टॉपिक को लेकर खूब सारे प्रश्न होते हैं, ठीक है? और जिस दिन आपको अपने सभी प्रश्न का जवाब मिल जाए उसी अवस्था को, कंडीशन को एनलाइटनमेंट या ज्ञान की प्राप्ति कहते हैं। यह तो सिद्ध है कि ज्ञान एक नहीं है, क्योंकि ज्ञान यदि एक होता तो सबको एक जैसा ही प्राप्त होता और हर व्यक्ति को ज्ञान ढूँढने की जरूरत पड़ती भी नहीं, क्योंकि भाई एक व्यक्ति ज्ञान की प्राप्ति करता, उसके बाद में सेकंड व्यक्ति ज्ञान की प्राप्ति करता और सेकंड व्यक्ति कह देता कि ज्ञान वही है जो पहले वाले ने कहा है, और वो थर्ड व्यक्ति आता है वो भी कहता है अरे कोई ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, अरे ज्ञान एक्चुअली वही है जो साहब इसमें मतलब करे है ना, मतलब है ना, इन्होंने कहा है। तो फिर ज्ञान क्या है? तो ज्ञान का मतलब यही है कि आदमी कुछ प्रश्नों के ऊपर सोचता है, सोचता है, खूब सालों तक सोचता है और उसके बाद में फाइनली कंक्लूजन निकालता है अपनी तरफ से कि ऐसा है, और वो उसी को ही कहता है कि यही ज्ञान है। इसका मतलब कोई ईश्वर की तरफ से, ऊपर की तरफ से ज्ञान तो एक तो आया ही नहीं है। ईश्वर तो वही है, हर व्यक्ति के पास में ज्ञान भेज रहा है तो ज्ञान अलग है। हर व्यक्ति दावा कर रहा है मेरे को ईश्वर ने ज्ञान दिया है, और तो यार ईश्वर सबको इतना मतलब अलग अलग ज्ञान क्यों ही दे रहा है? ईश्वर कंफ्यूज है क्या? ठीक है, तो इसका मतलब है कि भाई ईश्वर ने, मतलब मेन मुद्दे की बात यह है कि वो मतलब जिस दिन आपके सारे डाउट क्लियर हो जाए, एक आदमी आत्मा के बारे में सोचता है, सोचता है, फाइनली कहता है कि मेरा ज्ञान कहता है कि आत्मा जो है वो एटर्नल है, शाश्वत है, अमर है, अजर है, वो जो नश मतलब है ना कभी समाप्त नहीं होती। एक आदमी कहता है आत्मा होती तो है लेकिन अमर नहीं होती। थर्ड आदमी आता है और वो कहता है आत्मा होती ही नहीं है। एक आदमी कहता है कि मैंने तपस्या करी है मुझे ज्ञान की प्राप्ति हो गई कि ईश्वर होता है। दूसरा आदमी तपस्या करने के बाद में कहता है कि मैंने जब वो तपस्या करी है मैं कहता हूं ईश्वर होता ही नहीं है। तो इसका मतलब तात्पर्य ये है कि एक ऐसी अवस्था जिसके अंदर इंसान को लगता है कि उसके मन में कोई प्रश्न नहीं है और जितने भी प्रश्न हैं उन सब के उसके पास जो है वो जवाब है। अब वो जवाब उसको वाकई में किसी ने आके बताए हैं या उन्होंने खुद ने मन ही मन मान लिए हैं, वो एक अलग अवस्था है, वो एक अलग कंडीशन है। तो बस यहां पर जो है वो बस ज्ञान की प्राप्ति, एनलाइटनमेंट यही होता है जो सबको अलग अलग होता है, जो सबको क्या है अलग अलग होता है कि हर जो है ये कुछ प्रश्न है जिसके ऊपर सबके ओपिनियन विचार अलग अलग होंगे। आत्मा, ईश्वर, एलिमेंट्स, फाइव एलिमेंट है मतलब है ना, पर, मतलब सब और परम तत्व वगैरह, तो यहां पर भी सेम ही है, तो इसको ही बोला गया है ज्ञान।